नमस्कार दोस्तों, आप सभी का स्वागत है आपके अपने चैनल रेडी Study GO में। मैं हूं खुशवंत सिंह, आपको पढ़ाऊंगा पॉलिटी। जैसा कि पहले क्लासों में मैंने आपको पढ़ाया है, सबसे पहले स्टार्ट किया था हमने election of president के बारे में। उसके बाद हमने बताया कैसे वो ओथ लेता है, अफर्मेशन लेता है, उसके बाद में उसकी क्वालिफिकेशन क्या है, कंडीशंस क्या है, टर्म ऑफ प्रेसिडेंट ऑफिस क्या है और इन सब के बारे में। उसके बाद हम लोग आए थे इम्पीचमेंट प्रोसेस के बारे में। जैसे कि थर्ड पार्ट में हमने पढ़ा इम्पीचमेंट ऑफ प्रेसिडेंट कैसे होता है। अब हम पढ़ेंगे power and function of president. आप लोग सबको लगता होगा कि प्रेसिडेंट तो एक रबर स्टैम्प है, लेकिन ऐसा नहीं है दोस्तों। जैसा हम पढ़ेंगे, प्रेसिडेंट के हाथ में बहुत सी Power है, बहुत सी Power है जिसका वो यूज़ टाइम टाइम पे करता रहता है। तो चलो फिर शुरू करते हैं। सबसे पहले इस कितने टाइप की पावर्स होती है प्रेसिडेंट की। चलिए दो मिनट, हाँ चलिए, प्रेसिडेंट के पास सात तरह की Power होती है। सबसे पहले हम लोग देखेंगे एग्जीक्यूटिव Power, जिसको कार्यकारी शक्तियाँ कहते हैं। दूसरी है लेजिस्लेटिव Power, जिसको विधायी शक्तियाँ कहते हैं। फाइनेंशियल Power, जिसे वित्तीय शक्तियाँ कहते हैं। जुडिशियल Power, जिसे न्यायिक शक्तियाँ कहते हैं। डिप्लोमेटिक Power, जो राजनयिक शक्तियाँ हैं। मिलिट्री Power, जो सैन्य शक्तियाँ हैं। और इमरजेंसी Power, जिसे आपातकालीन शक्तियाँ कहते हैं। सबसे पहले हम बात करते हैं एग्जीक्यूटिव पावर्स की, कार्यकारी शक्तियों की। आपको पता है कि जो राष्ट्रपति है वो अपने कार्य कार्यकारी शक्तियों का, मतलब एग्जीक्यूटिव्स का हेड है, head of the nation. Legislative legislature का हेड है प्राइम मिनिस्टर, और एग्जीक्यूटिव बॉडी का हेड है प्रेसिडेंट। तो all executive action taken by the Indian government are formally taken in his name. इसके अलावा जो भी एग्जीक्यूटिव एक्शन लिए जाते हैं गवर्नमेंट द्वारा, वो सारे उसके राष्ट्रपति के नाम से लिए जाते हैं। दूसरी Power है जो भी he has the authority to make rules governing how order and other instruments made and execute in his name must be authenticated. ये आ, मतलब ऑथराइज करता है किसी भी रूल को और किसी भी ऑर्डर को और इंस्ट्रूमेंट को इस अपने द्वारा, ठीक है। अब क्या करता है, कोई भी आ, मतलब देख रहा इंग्लिश में पढ़ता हूँ पहले मैं। He has the authority to make rules for the more efficient transaction of union government business. मतलब ये नियम बनाता है कि जो केंद्र सरकार के जो कार्यकाल है, कार्य है, वो बहुत ही एफिशिएंट और ज़्यादा एफिशिएंट रूप से काम करे। और दूसरा काम क्या है, ये मिनिस्टर्स को आ, आ, उसके कार्य एलोकेट करता है। जो एलोकेशन होता है मिनिस्टर्स को कैबिनेट का या फिर अपने मंत्री का, मिनिस्ट्री का, वो राष्ट्रपति द्वारा किया जाता है। और क्या करता है, फोर्थ है, he appoints the prime minister. Prime minister कौन अपॉइंट करता है, राष्ट्रपति, ध्यान रखिएगा। और कैबिनेट मिनिस्टर जो भी होते हैं, मिनिस्टर की शपथ कौन दिलाता है, राष्ट्रपति। आपने देखा होगा जब शपथ ग्रहण होता है प्राइम मिनिस्टर का, तो प्राइम मिनिस्टर का शपथ कौन दिलाता है, प्रेसिडेंट। और जो साथ में कुछ मंत्री भी शपथ लेते हैं तो वो भी प्रेसिडेंट दिलवाते हैं। और वो कब तक काम करते हैं? His they serves during his pleasure, उसकी जब तक राष्ट्रपति की इच्छा तब तक वो कार्य कर सकते हैं, जब चाहे वो हटवा सकता है। ठीक है। फिफ्थ है, फिफ्थ क्या है? ये क्या करता है, किसको अपॉइंट करता है? अटॉर्नी जनरल ऑफ इंडिया को। ठीक है, और उनकी सैलरी सेट करता है। The attorney attorney general serves during the pleasure of the president. वैसे ही जब तक प्रेसिडेंट चाहे तब तक अटॉर्नी जनरल सर्व करता है। ऑल्सो कुछ और, और भी कुछ अपॉइंटमेंट्स है जो प्रेसिडेंट करता है, जैसे comptroller and auditor general of India, chief election commissioner and other election commissioner, जितने भी इलेक्शन कमिश्नर है सब अपॉइंट ये करता है। चेयरमैन और member of UPSC, union public service commission के जो चेयरमैन है और मेंबर्स है, प्रेसिडेंट अपॉइंट करता है, ध्यान रखना। स्टेट गवर्नर्स को भी कौन अपॉइंट करता है? प्रेसिडेंट। चेयरमैन और members of the finance commission, अभी देखेंगे अपन को वित्तीय शक्तियाँ में फाइनेंस कमीशन की कौन बनाता है, ये रिकमेंड करता है, तो उनके चेयरमैन और मेंबर्स को भी यही अपॉइंट करता है। ठीक है, ये छः शक्तियाँ हो गई। सातवीं शक्ति है can request from the prime minister by information pertaining to the administration of union affairs and as well as legislative proposals. जो भी लेजिस्लेटिव प्रपोजल्स हैं या फिर जो भी अपने एडमिनिस्ट्रेशन के लिए जो भी काम किए गए हैं उनकी इंफॉर्मेशन प्राइम मिनिस्टर ले सकता है समय समय पर। इसकी आर्टिकल्स भी पढ़ेंगे हम लास्ट में, कौन से आर्टिकल में क्या दे रखा है, कौन से आर्टिकल में सेवेंटी फाइव क्या है, सेवेंटी सिक्स क्या है, सेवेंटी सेवन क्या है, सेवेंटी एट क्या है, इनसे रिलेटेड आर्टिकल्स ही हैं। लास्ट में पढ़ेंगे तो याद करना योग्य, एक अलग से स्लाइड बनाऊंगा उसमें सब कुछ जो भी याद करना है उसमें देंगे। अगला है he has authority to request the that prime minister submit the council of minister any matter on which minister has made a decision but which was not been considered by council. ऐसी कोई भी जानकारी ले सकता है काउंसिल मिनिस्टर में जो भी डिस्कस की गई है, जो कोई मिनिस्टर ने प्रपोज की है बट काउंसिल द्वारा कंसिडर नहीं की गई है। ठीक है, अगला ninth, he has authority to appoint a commissioner commission to investigate the condition of S T S T S C S T and backward classes. ये ऑथराइज है, कोई भी कमीशन मतलब कमीशन अपॉइंट कर सकता है इन्वेस्टिगेशन करने के लिए एस टी, अनुसूचित जाति, अनुसूचित जनजाति और पिछड़ा वर्ग की कंडीशंस को देखने के लिए। ठीक है, he has the authority to appoint the inter state council to promote the centre state and inter state cooperation. ये ऑथराइज है अपॉइंट करने के लिए इंटर स्टेट काउंसिल को। ठीक है, और क्या करता है और किस लिए प्रमोट करने के लिए इंटर सेंट्रल स्टेट रिलेशन और इंटर स्टेट को कोऑपरेशन रिलेशन के लिए। ठीक है, ताकि बेहतर संबंध बने सेंट्रल स्टेट के बीच में और स्टेट और स्टेट के बीच में। ठीक है, और क्या करता है ये एडमिनिस्टर एडमिनिस्टर करता है यूनियन टेरिटरीज को directly through the administrator he appoints directly. जैसे जहाँ पे लेफ्टिनेंट गवर्नर लगाए हुए हैं, जैसे एल टी कहाँ है? तो चंडीगढ़ में है, जहाँ भी यूनियन टेरिटरी है वहाँ पे लेफ्टिनेंट गवर्नर होते हैं, उनको डायरेक्टली ये एडमिनिस्ट्रेट करता है। जहाँ पे लेजिस्लेटिव है वो कुछ पावर लेजिस्लेटिव को दे रखी है, जहाँ पे दिल्ली है, पुदुचेरी है, बाकी की जगह डायरेक्टली इनके द्वारा ही हैंडल किया जाता है। He has authority to declare any area, कोई भी एरिया को शेड्यूल एरिया डिक्लेयर कर सकता है और उसका एडमिनिस्ट्रेशन कर सकता है। शेड्यूल एरिया भी डिक्लेयर कर सकता है और ट्राइबल एरिया भी डिक्लेयर कर सकता है, ठीक है, अनुसूचित एरिया और अनुसूचित जनजाति एरिया, ठीक है। ये है एग्जीक्यूटिव पावर्स। अब देखो ये हिंदी में मैंने बता दी आपको यहाँ पे, अगर हिंदी वाले यहाँ से स्क्रीनशॉट ले लो और जो इंग्लिश मीडियम वाले हैं वहाँ से स्क्रीनशॉट ले सकते हो। अब देखिए विधायी शक्तियाँ, लेजिस्लेटिव पावर क्या क्या होती है इसके पास, क्या करता है ये? He has authority to summon और prorogue parliament as well as dissolve the Lok Sabha. ये पार्लियामेंट को बुला सकता है, मतलब बैठ बैठक के लिए प्रोरोग कर सकता है, अवसान कर अवसान कर सकता है, मतलब आ, क्या बोलते हैं, सेशन खत्म कर सकता है, और इवन लोकसभा को डिसॉल्व भी कर सकता है जब इसको लगे कि भाई प्राइम मिनिस्टर या फिर प्रॉपर उसमें नहीं है मेजोरिटी में, तो लोकसभा डिसॉल्व भी हो सकती है, नए इलेक्शन करवा सकता है ये, ठीक है। और क्या कर सकता है ये, जॉइंट सेशन बुला सकता है पार्लियामेंट हाउस का। देखिए पॉइंट लगाता हूँ मैं आपको, पॉइंट से पता चल जाएगा, ठीक है। ये दोनों हाउस का जॉइंट सेशन बुला सकता है पार्लियामेंट में, जब कोई भी रेजोल्यूशन है या फिर कोई भी लॉ अटका हुआ है, कोई बिल अटका हुआ है, पास नहीं हो रहा है, तो क्या करते हैं, जॉइंट सेशन बुला देते हैं। और ये बुला सकता है जॉइंट सेशन, उसको जिसकी अध्यक्षता कौन करता है, प्रेसिडेंट बाय स्पीकर, हमेशा ध्यान रखना। He has right to address parliament at the start of first session, uh, start of the first session following each general election as well as the first session of the each year. उसके पास राइट्स हैं, वो क्या करते हैं पता है आपको? पता है जब भी जनरल इलेक्शन होता है पहला जो एड्रेस होता है वो प्राइम मिनिस्टर प्रेसिडेंट का होता है, तब आपने कभी ध्यान दिया होगा। और जो बजट सेशन होता है उसका भी पहला जो स्पीच होता है वो प्रेसिडेंट का होता है। इसका मतलब जब भी कहीं नई पार्लियामेंट बनती है उसका पहला सेशन और हर साल में पहला सेशन को ये एड्रेस करते हैं, ठीक है। और चौथा जो विधायी शक्ति है उसके पास क्या है, वो अपना मैसेज हाउस ऑफ पार्लियामेंट में भेज सकता है। कोई भी मतलब किससे भी रिलेटेड हो, या तो पेंडिंग बिल के रिलेटेड हो या कोई भी और, और काम से, मतलब अपना भाषण वहाँ दे सकता है, ये अपना मैसेज दे सकता है। When the office of the both speaker and deputy speaker become vac- vacant, he has authorized to appoint any member of the Lok Sabha to preside over the its proceeding. मतलब कि जब लोकसभा का स्पीकर का और डिप्टी स्पीकर का सीट खाली है तो वो ऑथराइज है किसी भी मेंबर को उसकी अध्यक्षता करवाने के लिए, ठीक है। वैसे ही राज्यसभा में भी है।
He can appoint any Rajya Sabha member to preside over its proceeding if both chairman and deputy chairman position become vacant. अगर इसमें भी यही बात है, अगर डिप्टी चेयरमैन और डिप्टी चेयरमैन की जगह वैकेंट है तो ये किसी भी मेंबर को ऑथराइज कर सकता है उसको प्रेसाइड करने के लिए। ठीक है, ये है छः। ठीक है, सातवीं क्या है, बारह, आपको पता है तो राज्यसभा में बारह मेंबर अपॉइंट होते हैं, मतलब वो प्रेसिडेंट के द्वारा अपॉइंट किए जाते हैं। कोई भी लोगों को जिसमें स्पेशल नॉलेज हो और कोई प्रैक्टिकल एक्सपीरियंस हो लिटरेचर में, साइंस में, आर्ट्स में और सोशल सर्विस में, उनको ये राज्यसभा में मेंबर अपॉइंट कर सकता है। ये रहा देखो यहाँ पे। ठीक है, अब क्या है, लोकसभा में भी दो मेंबर अपॉइंट कर सकता है एंग्लो इंडियन कम्युनिटी के, लेकिन इसको हम लोग अब अब लोग रिन्यू नहीं किया था तो ये अब नहीं होते हैं, दो कम हो गए यहाँ पे। ठीक है, नेक्स्ट क्या है, in the consultation with election commission he make decision to disqualify the member of parliament. आपको पता हो तो मेंबर ऑफ पार्लियामेंट का डिस्क्वालिफिकेशन कौन करता है, प्रेसिडेंट करता है। किसकी कंसल्टेंस में, किसकी सलाह पर, इलेक्शन कमीशन की सलाह पर। इलेक्शन कमीशन इन्वेस्टिगेट करेगा, उसकी सलाह पर क्या होगा कि जो प्रेसिडेंट है उसको डिस्क्वालीफाई कर सकते हैं डिक्लेयर। ठीक है, और कुछ बिल्स हैं जो प्रायर प्रेसिडेंट के अप्रूवल से ही पास हो सकते हैं या फिर प्रेजेंट हो सकते हैं इन द हाउस. ठीक है, जैसे कोई भी बिल है जिसमें expenditure from the consolidated fund of India और और bill involving the alteration of state boundary और क्रिएशन ऑफ न्यू स्टेट, कोई भी ऐसा बिल जिसमें जो खर्च है वो consolidated fund fund of India से किया जा रहा है या फिर कोई स्टेट की बाउंड्री अल्टर करनी है, नया स्टेट बनाना है, तो प्रायर अप्रूवल ऑफ बिना प्रायर अप्रूवल के प्रेसिडेंट के ये लोकसभा या राज्यसभा में नहीं पेश किया जा सकता। अगला, ये एक दो तीन सीरियल गलत हो गए, इसका अलग मेरे से हो नहीं रहा था एक्चुअली कंटिन्यू करना। इलेवंथ मानना उसको, eleven twelfth thirteen fourteen fifteen sixteen. ठीक है, अब इसके पास पावर है कि कोई भी बिल, देखिए आपको पता हो तो president is the is a member of इस, मतलब एक पार्लियामेंट का मेंबर काउंट करते हैं प्रेसिडेंट को। पार्लियामेंट के तीन मेंबर होते हैं एक तरह से देखें तो तीन, एक तो प्रेसिडेंट, लोकसभा और राज्यसभा। ठीक है, तो मतलब तीनों से अगर बिल गुजरता है तो पास होता है। ऐसा नहीं है कि लोकसभा से निकल गया, राज्यसभा से निकल गया और प्रेसिडेंट के पास नहीं आया तो कोई नियम बन गया, एक्ट नहीं बन सकता। प्रेसिडेंट से भी पास होना पड़ता है। ये भी ये पार्लियामेंट का एक एक मेंबर है एक तरह से देखे तो। तो कभी जब भी अगर लास्ट में या फिर प्रेसिडेंट के पास कोई बिल भेजते हैं तो फिर क्या होता है, उनके पास तीन या चार ऑप्शन होते हैं। ऐसे देखे ऐसे देखे तो ऐसे तीन होते हैं वरना चार हो सकते हैं ऐसे देखे तो। उस बिल को एसेंट दे सकता है, मतलब एसेंट को क्या बोलते हैं हिंदी में, उसको सहमति दे सकता है, या फिर क्या कर सकता है, सहमति को रोक सकता है, विथ होल्ड कर सकता है सहमति को। ठीक है, तीसरा ऑप्शन है कि पार्लियामेंट को वापस रिकंसिडरेशन के लिए भेज सकता है, लेकिन उसमें ये शर्त है कि अगर पार्लियामेंट वापस से इसको री इंट्रोड्यूस कर दे अमेंड करके या बिना अमेंड करके, ठीक है, तो फिर ऑटो प्रेसिडेंट को उसको असेंट देना ही पड़ेगा, उसके बाद फिर ऑप्शन नहीं बचता। तो एक तरह से देखिए इसके पास तीन ऑप्शन ही है।
ठीक है, अब देखते हैं सेकंड, जब खूब कंडीशन ऐसी होती है जब क्या करता है कि गवर्नर स्टेट लेजिस्लेचर के कोई भी बिल को अप्रूवल के लिए प्रेसिडेंट के पास भेजता है, तब उसके पास क्या होता है, ऑप्शन है, तब वो ज़्यादा पावरफुल है। देखिए कैसे, पहला ऑप्शन उसको एसेंट दे बिल को, सहमति दे दे। दूसरा है विद होल्ड कर दे, विद होल्ड इज एसेंट, रोक दे, ठीक है। तीसरा है गवर्नर को डायरेक्ट करे कि बिल स्टेट लेजिस्लेचर को वापस भेजे रिकंसिडरेशन के लिए, ठीक है। और इसमें ये पावर है इसके पास, अगर स्टेट लेजिस्लेचर अगर उस बिल को पास करके या अमेंड करके या बिना अमेंड करके वापस भेजता है तो प्रेसिडेंट बाउंड नहीं है उसको एसेंट देने के लिए, वो उसको डिसेंट भी दे सकता है, मतलब एसेंट ज़रूरी नहीं है कि उसको पास करे ही करे, ऐसा नहीं है, विथहोल्ड दे सकता है, ठीक है। तो ये स्पेशल पावर है एक तरह से देख लिया तो ज़्यादा पावरफुल हो जाता है यहाँ पे प्रेसिडेंट। अगला क्या है, जब पार्लियामेंट सेशन में नहीं है तो ये ऑर्डिनेंस पास कर सकता है, ठीक है। ऑर्डिनेंस पावर है इसके पास 123 के अंडर में। अब क्या जब, लेकिन इसमें ये शर्त है कि जब भी अप्रूव पार्लियामेंट रीअसेंबल होगी, वापस मिलेगी, उसको छः वीक के अंदर उसको आ, मतलब जो ऑर्डिनेंस है उसको अप्रूवल देना पड़ेगा। अगर अप्रूवल नहीं देता है तो वो ऑर्डिनेंस डिजॉल्व हो जाएगा, और वो पार्लियामेंट जब भी चाहे इसको डिजॉल्व, इस ऑर्डिनेंस को रिवोक भी कर सकती है, ठीक है। इसमें ज़्यादा पावरफुल पार्लियामेंट होती है। इसका मतलब क्या है कि कोई भी ऑर्डिनेंस बनता है तो वो छः महीने छः वीक के लिए बन सकता है, उससे ज़्यादा नहीं बन सकता, ठीक है। मैक्सिमम टाइम है ये, कोई पूछे तो छः महीने छः वीक, ये ध्यान रखना, ठीक है। तो प्रेजेंट और क्या करता है, ही प्रेजेंट पार्लियामेंट, हाँ ये रिपोर्ट्स पेश करता है जो comptroller and auditor general, UPSC and finance commission इसको पेश करते हैं, वो पार्लियामेंट में प्रेसिडेंट के द्वारा पेश की जाती है, ठीक है। अब देखिए, he has authority to enact law to ensure the peace, progress and good governance of Andaman Nicobar Island, Lakshadweep, Dadra Nagar Haveli, Daman Diu and Ladakh. जितने भी यूनियन टेरिटरी है उसमें ये अथॉरिटी, ये, ये इसके पास अथॉरिटी है कि एक कोई भी लॉ एनेक्ट करे ताकि वहाँ पे पीस और प्रोग्रेस एंड गुड गवर्नेंस आए, ठीक है। मतलब डायरेक्टली यही एडमिनिस्ट्रेटर कर, एडमिनिस्ट्रेटर करते हैं, एडमिनिस्ट्रेशन चलाते हैं वहाँ पे, डायरेक्टली प्रेसिडेंट के अंडर में होता है, ठीक है। अब in case of Puducherry, President has authority to uh, legislate through regulation only when the assembly is suspended and dissolved. इसमें कुछ हाँ, ये है कि भाई पुडुचेरी में ये है कि जब अगर कोई असेंबली नहीं है सेशन में या फिर सस्पेंड होगी, डिजॉल्व होगी, तभी ये वहाँ पे एडमिनिस्ट्रेशन चला सकता है डायरेक्टली, अदरवाइज नहीं चला सकते। ये हिंदी में है, इसको आप स्क्रीनशॉट ले लीजिए जिनको ज़रूरत है, आराम से इनको पढ़िएगा, दो तीन बार रिवाइज करिएगा, आराम से याद होती है। इसके, इसको हम आर्टिकल से भी देखेंगे आगे जाके, ठीक है, ऐसा नहीं नहीं। अब देखिए फाइनेंस पावर, फाइनेंशियल पावर क्या है, वित्तीय शक्तियाँ क्या है। Money bill can only be introduce in parliament with his prior approval. आपको पता होता है एक सौ, आर्टिकल 110 में मनी बिल दे रखा है, वो प्रायर प्रेसिडेंट के अप्रूवल की, के मतलब पहले प्रेसिडेंट की अप्रूवल चाहिए, उसके बाद ही उसको पेश किया जा सकता है, उससे पहले नहीं किया जा सकता, ठीक है।
He arranges the annual finance financial statement to be laid before the parliament. मतलब जो बजट पास होता है वो भी इसके प्रायर अप्रूवल से ही पास होता है। नो ग्रांट्स जैसे होता है ना, नो ग्रांट्स होती है, कोई एक्सेस ग्रांट्स क्या बोलते सप्लीमेंट्री ग्रांट्स, ये सब ग्रांट्स है वो भी इसके रिकमेंडेशन के रिकमेंडेशन के बिना नहीं अप्रूवल की जा सकती। और क्या है, कंटीजेंसी फंड में से अगर कोई अनफोर्सिन एक्सपेंसेस है तो ये एडवांस में पेमेंट कर सकता है, मेक कर सकता है, ठीक है। और क्या है पांचवा, he can he appoints the finance commission. Finance commission की अपॉइंटमेंट यही करता है। टू किस लिए करते हैं, to recommend the distribution of revenue between the central state, ताकि रेवेन्यू का सेंट्रल स्टेट के बीच में बांटा जा सके, कितने कैसे बांटना है, क्या करना है, ये फाइनेंस कमीशन डिसाइड करता है, सॉरी। और वो कौन अपॉइंट करते हैं फाइनेंस कमीशन? राष्ट्रपति। ये है हिंदी में, आप इसको स्क्रीनशॉट ले लीजिए, जो भी है आराम से पढ़ लीजिए, ठीक है। अब है न्यायिक शक्तियाँ, वेरी इंपॉर्टेंट। उसके पास कुछ जुडिशरी पावर भी है। Article 72 of the constitution empowers the president to grant pardon to the person who have been tried and convicted of the any offence. किसी को भी पार्डन, माफ़ी दे सकता है प्रेसिडेंट, क्योंकि सुप्रीम है ये अपने यहाँ का, ठीक है। अगर कहीं जुडिशरी से कोई गलती होती है उनको सुधारने के लिए, या फिर कोई भी आ, क्या बोलते हैं उसको, ह्यूमन पॉइंट ऑफ व्यू से इसको ये किसी भी क्रिमिनल को ये पार्डन कर सकता है। The pardoning power of the president is independent of judiciary. ये ऐसे जुडिशरी से इंडिपेंडेंट है, ठीक है। ये एक एग्जीक्यूटिव पावर है, ये जुडिशरी से कोई संबंध नहीं है। ऐसा नहीं है कि जुडिशरी वापस रिव्यू कर सके, ऐसा कुछ नहीं हो सकता। But while exercising this power does not sit as a court of appeal. ये as a court of appeal नहीं बैठता, कोई सुनवाई नहीं होती। आप रिटर्न में कोई भी कॉन्विक्ट है वो इसको अप्रोच कर सकते हैं या फिर रिक्वेस्ट कर सकते हैं, फिर इनके उस पर है, कंटीजेंसी पे है, क्या बोलते हैं उसको, उनकी इच्छा पर है कि वो इनको पार्डन दे नहीं है। मतलब इनकी इच्छा तो क्या, मतलब वही कैबिनेट काउंसिल ऑफ मिनिस्टर की एडवाइस पर ये करता है काम। आर्टिकल 60 में क्या देखा है, ओथ, आपको बताया तो ओथ दी थी। ओथ में इसका क्या काम है, ये शपथ लेता है कि भारतीय संविधान की रक्षा करूँगा, protect, safeguard and defend the Indian constitution and the law, ठीक है। तो ये भी एक तरह से जुडिशरी शक्ति है, ये इसकी जिम्मेदारी बनती है रक्षा करने की। और क्या है, जुडिशरी में अपॉइंटमेंट्स भी यही करते हैं, जैसे दो सौ आर्टिकल दो सौ सत्रह टू सेवनटीन थ्री के अंदर अपॉइंटमेंट्स ऑफ हाई कोर्ट जज, हाई कोर्ट जज के अपॉइंटमेंट्स करते हैं ये, ठीक है। इंपॉर्टेंट अगला एक, एक और इंपॉर्टेंट है 143, इसको भी डिटेल में पढ़ेंगे आगे, कौन सी सलाह लेनी है कौन सी नहीं लेनी है, ऐसा किस पे बाउंड है सुप्रीम कोर्ट, किस पे बाउंड नहीं है।
The constitution authorize the president to seek the opinion of the Supreme Court. Supreme court the constitution है, राष्ट्रपति को ऑथराइज करता है कि वो सुप्रीम कोर्ट से ओपिनियन ले सकता है, लेकिन इसमें शर्त भी है, वो हम आगे पढ़ेंगे, धीरे धीरे पढ़ेंगे चीज़ें ताकि अपन को याद रहे, एक बार देख लेते हैं ऐसे, ठीक है। कुछ राजनयिक शक्तियाँ हैं, डिप्लोमेटिक Power है। कोई भी इंटरनेशनल ट्रीटी होती है, कोई भी एग्रीमेंट्स होते हैं, कोई भी और उसके नेगोशिएशन और कंक्लूजन होता है, वो किसके बिहाफ पे होता है? प्रेसिडेंट के बिहाफ पे। जो साइन होते हैं वो प्रेसिडेंट करता है, मतलब प्रेसिडेंट पे बिहाफ पे साइन होते हैं, ठीक है। आपने देखा होगा गवर्नर, ये एम्बेसडर वगैरह होते हैं, जो वो एक वो होता है, कुछ सर्टिफिकेट सा होता है, वो साइन करते हैं, वो एक्सचेंज करते हैं, वो प्रेसिडेंट के साइन होते हैं वहाँ पे, ठीक है। और क्या करता है ये, रिप्रेजेंट करता है इंडिया को इंटरनेशनल फॉरम और अफेयर्स में, और अपने क्या है डिप्लोमेट्स, एम्बेसडर्स और हाई कमिश्नर्स भेजते हैं और रिसीव करते हैं उस उनके, ठीक है। तो ये सब किसके रेस्पेक्ट में होता है, ये इनके प्रेसिडेंट के उसमें होता है, अंडर में सब कुछ, ठीक है। फिर आप जानते ही हैं सैन्य शक्तियाँ भी इसके पास, military power. Supreme commander of defence force of India, supreme Bharat के रक्षा बलों के सर्वोच्च कमांडर है ये, तीनों रक्षा बल के, इसके लिए वो है जिम्मेदार, वो है समझ में। अपॉइंट और अपॉइंटमेंट कौन करता है? Chief of the army, chief of the navy, chief of the air force, राष्ट्रपति करते हैं अपॉइंटमेंट इनकी, ठीक है। कभी भी ये डिक्लेयर वॉर कर, वॉर डिक्लेयर कर सकते हैं, कोई पीस कंक्लूड कर सकते हैं, but subject to approval of parliament, parliament की मंजूरी के अधीन होता है ये सब, ठीक है। अब एक और Power है, लास्ट Power, इमरजेंसी Power, आपातकालीन शक्तियाँ। इनके पास तीन टाइप की आपातकालीन शक्तियाँ, इनको भी अपन डिटेल में पढ़ेंगे लेकिन बाद में। अभी हम एज ए इन प्रेसिडेंट के कॉन्टेक्स्ट में देख रहे हैं तो अपन अभी ऐसे देखेंगे कि क्या क्या प्रेसिडेंट के पास Power के Power क्या क्या है। तो तीन टाइप की Power है, एक तो है नेशनल, मतलब तीन टाइप की इमरजेंसी लगा सकते हैं ये लोग प्रेसिडेंट अपने ऑनरेबल। नेशनल इमरजेंसी जो लगती है आर्टिकल 352 के अंडर में। सेकंड है प्रेसिडेंट रूल, स्टेट में जो भी प्रेसिडेंट रूल वगैरह होते हैं वो होते हैं 365 और थ्री सिक्सटी फाइव और 356, ठीक है। फाइनेंशियल इमरजेंसी आ सकती है जो जैसे आर्टिकल 360। अब नेक्स्ट वीडियो में हम पढ़ेंगे veto power of the president. और Power है अभी, ऐसा नहीं है Power नहीं है। देखिए बहुत सी Power है ना राष्ट्रपति के पास, आपको क्या लगा था ये रबर स्टाम्प है? रबर स्टाम्प नहीं है, बहुत कुछ है, लेकिन वो काम करने वाला होना चाहिए, ठीक है। तो अब नेक्स्ट में पढ़ेंगे veto power of the president. तो ऐसे ही हम लोग अभी प्रेसिडेंट की सीरीज चला रहे हैं, उसमें हम आपको सब कुछ बता रहे हैं, इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन में इनकी क्या स्थान है, कैसे हैं, क्या Power है, ऐसे ही पढ़ाते रहेंगे। आप हमें कमेंट में सजेशन दे सकते हैं, हम लोग क्या पढ़ाएँ, कैसे पढ़ाएँ। हम लोग नए हैं अभी इस लाइन में, तो आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, बेल घंटी बजा दीजिए और लाइक कीजिए और शेयर कीजिए, ज़्यादा से ज़्यादा लोगों के बीच में फैलाइए ताकि हम लोग ज़्यादा लोग ज़्यादा लोगों के पास रीच आउट हो सके और हम आपको जैसे आप चाहे वैसा हम पढ़ा सकें। आप हम मुझे इतना टाइम देने के लिए धन्यवाद। हमसे जुड़े रहें। जय हिंद, जय भारत, धन्यवाद।